हेलो बच्चों, welcome back to the question number fortieth in the remainder theorem. अब देखो बेटा, यहाँ पे मैं आपको एक नई थ्योरम बताना चाहूँगा, वो थ्योरम है विल्सन थ्योरम। और विल्सन थ्योरम हमें ये कहती है, वो फैक्टोरियल पे वर्क करती है कि p minus one का अगर हम फैक्टोरियल निकाल लें, राइट, p minus one का फैक्टोरियल अगर उसको p से डिवाइड किया जाए, अगर उसको p से डिवाइड किया जाए तो जो रिमाइंडर होगा, जो रिमाइंडर होगा उसका वो p minus one रहेगा, राइट। उसका रिमाइंडर क्या होगा, p minus one रहेगा। ठीक है जी, अप्लाई करने की ट्राई करते हैं। अगर मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ तो ऊपर देखो उसको लिख सकते हैं फाइव माइनस वन का फैक्टोरियल, राइट, और डिवाइड में क्या होगा आपका फाइव ही होगा। तो you can see ये कौन सा फॉर्मेट बन गया आपका, p minus one का फैक्टोरियल डिवाइड बाई p ही बन गया है। इसका आंसर क्या होना चाहिए, p minus one होना चाहिए, राइट। तो this will be equal to five minus one should be your answer, that is equal to four. ठीक है जी, चलो this is, this is how we use Wilson theorem, right. अब विल्सन थ्योरम के अलावा भी हम कुछ कर सकते हैं, let's see क्या विल्सन थ्योरम के अलावा भी इस टाइप के क्वेश्चंस में हम कुछ कर सकते हैं, वो चीज़ ट्राई करने के ट्राई करते हैं। देखो चार फैक्टोरियल को मैं क्या लिख सकता हूँ, चार factorial can be written as four multiply three multiply two multiply one, तो ये कितना आ जाएगा, चौबीस बेटा आ जाएगा। और इस चौबीस को मैंने डिवाइड करना है पाँच के साथ, अगर इसको पाँच से डिवाइड करता हूँ तो मेरा रिमाइंडर कितना आएगा यहाँ से निकल के, that will be equal to four. तो विदाउट विल्सन थ्योरम करते हो तब भी फोर आता है, विल्सन थ्योरम से आप directly p minus one answer दे सकते हो। ये आपका नीचे वाला p होता है, that means कि five minus one equal to four आपका आंसर होगा। तो विद और विदाउट दोनों वे से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो।